हेलो इवरीवन वेलकम बाइक माई यूटूब चैनल दोस्तों फिर से स्वागत आपका एक नए वीडियो में दोस्तों आज हम कुछ लेकर आए खास फॉल्डिंग टेबल आपके लिए इसको बनाने का पूरा प्रसेस आपको दिखाने वाले हैं तो चलिए वीडियो स्टार् प्टी का साइज 1,5 इंच और लंबाई 12 इंच और चार प्टी आपने और रेडि किया है जिसकी लंबाई 18 इंच है और 4-5 इंच चारो प्टी की लंबाई और 4-1 सिंटर में आपको होल कर लेना है नटबोल्ड के लिए और जो अंदर का प्टी आएगा दो उसमें बस उप टॉप में आधा इंच पीछे रखके पट्टी को फिटिंग कर देना है इस तरह से और नीचे से भी आपको एक सीद उपर ही रखना है क्योंकि जब आप टेबल खड़ा करोगे तो इसमें टॉप में घिसेगा इसके बाएं हम दूसरी पार करें हैं एक पर स्वाइबनू आओ यह इसके बाएं दूसरी डालना ना इसको फीटिंग कर लेना है कि दोनों साइड आपको एसा ही करना है वासर आपको सेंटर में आलना है बाहर नहीं डालना इस तरह से तो दुनों साइड आपको ऐसे वासा डालते फिटिंग कर लेना है इसके बाद हमने जो अंदर पट्टी टाइट किया है उसके बीच में एक हम छोटा सा पीस फिटिंग कर लेंगे इसलिए क्योंकि हमारा अगर पट्टी रहेगा तो डिस बैलनस नहीं चलेगा प्रॉपर तरीके से हमारा ये काम करेगा तो आपको कीले या इस गुरू की सहाथा से पट्टी लगा लेना है आपको पट्टी बस एक ही साइड में डालना है अंदर साइड वाल पट्टी जो है उसमें डालना है बार वाले में लगाना है एक चोटी पट्टी आपको टॉप के अंदर पीटिंग करना रहेगा तभी रुकने वाला है नहीं तो रुकेगा नहीं इस तरह से हमने जो अंदर का पट्टी लगाया से थोड़ा कम रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बस रुकने के लिए लगाना है आप चाहे तो पट्टी के जगह पर पीवी सी भूश भी लगा सकते हो पट्टी लेकिन सबसे बेश्टा है अगर लगड़े का पट्टी है तो और अच्छा है यह तो प्लाइवूड है अगर लगड़ा है तो सबसे बेश्ट है क्योंकि पूरा पूरा बैलेंस उस पर ही आने वाला है बाला है आपकान को बातिक अवार सब्सक्रादाइब और दोगा है आपको एक छोटा पट्टी नीचे वाले हिस्से में भी फिटिंग कर लेना है क्योंकि दोनों साइट से अगर पट्टी रहेगा तो बरावर बैलेंस रहेगा इस तरह से बाहर वाला जो उम्हार फ्रेम है उसमें टाइट नहीं करना है बस जो अंदर का फ्रेम है उसमें टाइट करना है उपर और नीचे क्योंकि यो दोनों साइट से उसको दबा के रखेगा और डिस बैलन्स नहीं होने देगा इसलिए हमको दोनों साइट पटी लगा लेना है कि अलें दोनों साइट से वे टार रहां वे दृटी लगा हुआर टीम है मुझार थार है तो आपका टेबल बनकर पूरी तेज तयार है देखिए हमने जो इसमें लैमने टीज किया है वह है वुट कलर का और इसका एज जो वाइड दिख रहा है आपको आप चाहे तो एज बैंडिंग लगा सकते हो या इसको पेंटिंग कर सकते हो तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो और ये टेबल कमेंट सकते में जरूर बताएए इंतिजार रहेगा हमको आपके कमेंट का तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत क्युंक का तो मैंटिंग कर दो में आपको आपके का तो ये बताएए आपके का तो प्लाएए टे खार